Everyone and once again welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, SEO course के आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट PBN Links, यानी कि प्राइवेट ब्लॉग नेटवर्क्स को यूज करके जो बैकलिंक्स बनाए जाते हैं उसके अराउंड आज के इस वीडियो में चर्चा होगी। सबसे पहले तो हमें यही समझना है कि PBN Links क्या है, पहले PBN Links को बनाने के लिए कौन सी Strategies यूज होती थी, over the period of time कैसे जो लिंक बिल्डर्स हैं उन्होंने अपने आप को इवॉल्व किया और दूसरे दूसरे तरीकों से भी जो PBN मेथड है उसको यूज करके बैकलिंक्स बनाना शुरू किया, किस तरीके से गूगल आपकी वेबसाइट को पेनलाइज करता है, गूगल क्या इस चीज़ को चेक कर पाता है कि आपकी वेबसाइट के ऊपर जो बैकलिंक्स बने वो PBN से बने हुए हैं ताकि वो पेनलाइज कर सके, गूगल का PBN नेटवर्क्स के बारे में क्या सोचना है, इन सभी चीज़ों के बारे में आज की इस वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। गाइस, सबसे पहले मैं एक दो चीज़ें आप लोगों को क्लियर कर देता हूं। देखो, आज के टाइम में गूगल का ये 100% मानना है कि जो PBN टेक्निक या जो PBN को यूज करके आप बैकलिंक्स बनाते हैं वो गूगल की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग बैकलिंक्स जो है वो नहीं है, ठीक है। लेकिन एक चीज मैं साथ ही साथ और आपको बताऊंगा, कहीं-कहीं पर गूगल के जो बॉट्स होते हैं ना वो PBN नेटवर्क को आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं अगर जो लिंक बिल्डिंग करने वाले लोग हैं वो कुछ स्पेसिफिक चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो, यानी कि PBN नेटवर्क बनाकर भी आप कुछ हद तक बच के निकल सकते हो। बट ये भी देखा गया है कि वो इनिशियली तो आप बच के निकल जाते हो, बट बाद में कहीं ना कहीं आप ज़रूर फंसते हो और गूगल बड़ी आसानी से आइडेंटिफाई कर लेता है कि आपने PBN नेटवर्क्स के थ्रू यानी PBN के थ्रू आपने बैकलिंक्स बनाए और फिर आपकी वेबसाइट या तो डी रैंक होती है या फिर पेनलाइज होती है या फिर आपके जो लिंक्स हैं उनकी कोई वैल्यू ही नहीं रहती। देखो, बैड लिंक्स का तीन असर मेन होते हैं, ये बात आपको समझनी पड़ेगी। अगर आपने टॉक्सिक लिंक्स या, अ, जो अच्छे लिंक्स नहीं उनको बना दिया तो तीन मेन उसके जो कॉन्सिक्वेंसेज हैं वो आपको फेस करने पड़ सकते हैं। पहला जो कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं वो ये होते हैं कि उन लिंक्स की आपको कोई वैल्यू नहीं मिलेगी, वो लिंक्स नॉर्मल पड़े रहेंगे, ठीक है, ना उसकी कोई पॉजिटिव वैल्यू है ना उसकी कोई नेगेटिव वैल्यू, तो कोई फायदा नहीं है, आपके रिसोर्सेज, टाइम, सारी चीजें वेस्ट हो गई हैं उस टाइप के लिंक्स को बनाने में। ये पहली चीज। सेकंड जो चीज़ ये है कि आपकी वेबसाइट की जो रैंकिंग है वो डाउन हो सकती है, ये सेकंड कॉन्सिक्वेंसेज है। थर्ड कॉन्सिक्वेंसेज ये होते हैं कि आपकी वेबसाइट जो है वो पेनलाइज भी हो सकती है। बट इन सब चीज़ों को रिव्यू करने के लिए गूगल के पास दो मेथड्स हैं। एक होता है उसके बॉट का मेथड, यानी कि ऑटोमेटेड मेथड, जो उसके बॉट जो चीज़ें समझ पाते हैं कि आप गूगल की गाइडलाइंस को, अ, जो है वो फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, जो गूगल के अकॉर्डिंग आप बैकलिंक्स जो बनाने थे वो आप बना रहे हैं या नहीं बना रहे हैं, ये सारी चीज़ें बॉट जो है वो एक बार वेरीफाई करते हैं, बॉट जो है उसको स्क्रूटनी, अ, करते हैं।
सेकंड जो मेथड होता है वो होता है जो गूगल के अपने ह्यूमन एम्प्लॉयज हैं, यानी ह्यूमन जो रिव्यूअर्स हैं, वो भी कंटेंट को रिव्यू करते हैं, वो भी आपकी वेबसाइट को देखेंगे कि इसके ऊपर कौन-कौन से बैकलिंक्स पॉइंट हो रहे हैं। अच्छा, ये वाला जो बैकलिंक है वो इस वेबसाइट से है, ये वाला जो बैकलिंक है वो इस वेबसाइट से है। अब इन दोनों वेबसाइट में कोई कनेक्शन तो नहीं है। अगर दोनों वेबसाइट में कोई कनेक्शन है, there is high probability कि ये PBN के अंदर है। और भी बहुत सारे जो लिंक्स आपकी वेबसाइट को पॉइंट कर रहे हैं उनको स्टडी करते हैं, तो उसके बेसिस पर ह्यूमन रिव्यूअर्स भी इस चीज़ को चेक करते हैं। तो बच के निकल पाना बड़ा मुश्किल है। अगर आप निकल भी गए किसी तरीके से तो लॉन्ग रन में ये चीज़ काम नहीं करने वाली है। बहुत ही डिबेटेबल टॉपिक है ये PBN का। बहुत सारे लोग अलग-अलग तरीकों से PBN को यूज़ करते हैं, PBN की जो टेक्निक है उसको यूज़ करते हैं और लोगों का अलग-अलग तरीके का एक्सपीरियंस है। मैं आपको क्लियर बता देता हूं कि हम वो चीज़ नहीं फॉलो करते हैं जो गूगल के गाइडलाइंस के अगेंस्ट है। देखो, ब्लैक हैट करके, थोड़ा बहुत ब्लैक हैट करके या ब्लैक हैट Strategies को यूज करके थोड़े टाइम के लिए रैंक करना, मैं इसके फेवर में कभी नहीं रहता हूं। थोड़े टाइम के लिए देखो आप चीज़ों को टेस्ट जरूर कर सकते हो। आपके पास 10, 15, 20 वेबसाइट्स हैं तो आप चीज़ों को टेस्ट करो। आपके लिए अगर ये चीज़ वैल्यू नहीं रखती कि ठीक है मेरी वेबसाइट ये डाउन हो जाएगी, तो फिर आप उसके ऊपर ब्लैक हैट SEO टेक्निक्स जो है वो टेस्ट कर सकते हैं। बट हम अपने क्लाइंट के ऊपर कभी भी ब्लैक हैट SEO टेक्निक्स नहीं टेस्ट करते हैं, या अगर हमारी वेबसाइट्स हैं तो हम उनके ऊपर भी ब्लैक हैट SEO टेक्निक्स नहीं टेस्ट करते हैं। हो सकता है बच के निकल जाएं, हम भी ऐसा हो सकता है कि बच जाएं और PBN जो स्ट्रैटेजी उसको गूगल ना कैच कर पाए, बट लॉन्गर रन में थोड़े समय बाद आप ये मान के चलो कि उसका नुकसान आपको होना ही होना है। तो सीधे मुद्दे की बात यह है कि मैं इसको अवॉइड करने को कहता हूं सीधे सीधे। अब ये समझ लेते हैं कि PBN क्या है। Over the period of time लोगों ने क्या जुगाड़ या क्या टेक्निक लगाई है ताकि वो जो गूगल है वो उनको पकड़ ना पाए, और आज के टाइम में हमें किन चीज़ों का ध्यान रखना है, इन सभी चीज़ों को हम लोग समझेंगे। तो जैसे नाम से आपको क्लियर हो रहा है, देखो मैंने बड़ा बड़ा पॉइंट यहां पर लिख रखा है, PBN are now considered as a pure black hat tactic, ठीक है। तो अब PBN का मतलब क्या होता है? देखो ये हमारी मेन साइट है। मेन साइट वो होती है या मेन जो हमारी वेबसाइट का पेज है वो ये पेज होता है जिसको हम रैंक करना चाहते हैं। कहीं कहीं पर आप देखोगे इसको मनी साइट भी कहा जाता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। ये मेन वेबसाइट। अब हमने क्या किया, हमने एक होस्टिंग के ऊपर बहुत सारी जो वेबसाइट्स है खुद बना के, जो डोमेन्स है खुद खरीद करके, ठीक है, बहुत सारे जो वेबसाइट्स हैं, ब्लॉग्स हैं, उनको मैंने एक होस्टिंग के ऊपर होस्ट करा दिया। जैसे यहाँ पर एक मैंने वेबसाइट बना दी डब्ल्यू वन, ये एक दूसरी, तो ये सब PBN है, मतलब private blog network. Private blog network इसलिए इसको कहा जाता है क्योंकि हम ही इसको ओन करते हैं, ये हमारे ही ब्लॉग्स का नेटवर्क है। तो मैंने एक वेबसाइट बना दी डब्ल्यू वन, एक दूसरी वेबसाइट बना दी डब्ल्यू टू। ये बना पाना ईजी है, इसमें कोई बहुत ज़्यादा वो चीज़ नहीं कि बहुत टेक्निकलिटीज़ की आपको ज़रूरत है या चीज़ पॉसिबल नहीं है, बड़ी आसानी से, क्योंकि जैसे ब्लॉग्स बनाए जाते हैं वैसे आप अपने वर्डप्रेस के ऊपर वेबसाइट जो है वो फटाफट फटाफट आप बना सकते हैं। एक नया डोमेन खरीदा, फटाक से एक वेबसाइट बनाई, तो ये वेबसाइट बना दी गई, एक दूसरी वेबसाइट, ऐसे बहुत सारी लेट से ये दस वेबसाइट्स जो है हमने बना दी। अब ये जो दस वेबसाइट्स थी, क्या किया गया, इसके ऊपर कंटेंट लिखा गया, ठीक है, कंटेंट लिखने में भी मेहनत करी गई, और कंटेंट लिखने के बाद यहाँ से जो एक लिंक है वो इस वेबसाइट के ऊपर दे दिया गया, यहाँ से भी एक लिंक दे दिया गया, यहाँ से भी, यहाँ से भी, यहाँ से भी, यहाँ से भी। तो आप देखो ये दस वेबसाइट या पंद्रह वेबसाइट जितनी भी आपने अपने प्राइवेट ब्लॉग नेटवर्क के अंदर वेबसाइट्स बनाई, इनसे जो है आपने अपनी मेन वेबसाइट को जो है वो लिंक दे दिया। अब एक बात समझो, ये पंद्रह वेबसाइट्स कोई रेगुलरली नहीं रन करेगा। क्या आप ऐसा करोगे कि हर पंद्रह वेबसाइट्स को आप प्रॉपरली उनके ऊपर जो कंटेंट है वो डालेंगे, यूनिक जो कंटेंट है वो डालेंगे, रेगुलर बेसिस पे कंटेंट डालेंगे, उन वेबसाइट्स की भी अथॉरिटी को आप इंक्रीज करने की कोशिश करेंगे? ऐसा कोई नहीं करता है ना। तो जब आप ऐसा नहीं करोगे तो ये वेबसाइट जो है इनकी अपनी अथॉरिटी कुछ बढ़ेगी नहीं। अब जब इन वेबसाइट्स की अथॉरिटी नहीं बढ़ रही है, ठीक है, और इससे आपकी वेबसाइट को जो बैकलिंक है वो मिला हुआ है, ठीक है, और अब जब गूगल आपकी वेबसाइट के लिंक्स को क्रॉल करेगा, लिंक्स को स्टडी करेगा, तो आइडेंटिफाई करेगा, अच्छा भाई ये एक वेबसाइट है, इसके ऊपर एक लिंक आ रहा है, इस वेबसाइट से आ रहा है, डब्ल्यू वन वेबसाइट से, ठीक है, अच्छी बात है। वो देखेगा कि एक डब्ल्यू टू वेबसाइट से भी यहाँ पर लिंक आ रहा है, एक देखेगा ये डब्ल्यू थ्री वेबसाइट से भी लिंक आ रहा है। तो गूगल को ज्यादा टाइम नहीं लगेगा ये आइडेंटिफाई करने में, क्योंकि आप ही लोग बहुत सारे फुटप्रिंट छोड़ आते हो कि ये वेबसाइट और ये वेबसाइट और ये वेबसाइट और ये वेबसाइट, ये सारी वेबसाइट्स आपस में कनेक्टेड है, मतलब ये एक प्राइवेट ब्लॉग नेटवर्क का पार्ट है। अब बोलेंगे भाई सारी वेबसाइट्स कनेक्टेड है, ठीक है, बट कैसे गूगल को कैसे पता चल गया? भाई साहब आपने होस्टिंग तो एक ही ले रखी थी, आपकी आईपी तो एक ही थी, तो उसको वो आइडेंटिफाई कर लेगा। सारी वेबसाइट्स को आपने एक ही एनालिटिक्स से कनेक्ट कर दिया तो वो आइडेंटिफाई कर लेगा। बहुत सारे ऐसे फुटप्रिंट्स होते हैं जिनके हेल्प से बड़ी आसानी से ये आइडेंटिफाई कर लेते हैं। गूगल की ये एक वेबसाइट जो है वो PBN नेटवर्क से लिंक्स को ले रही है, ठीक है। ये टेक्निक चली, शुरुआत में बहुत चली, बट ये समस्या तब आई जब पेंगुइन जो है वो अपडेट आई गूगल की। जब पेंगुइन अपडेट आई गूगल की तब ये चीजें काम करनी बंद कर दी। क्यों काम करनी बंद कर दी? क्योंकि पेंगुइन का मेन काम ही था कि जो लिंक स्कीम्स हैं उनको पकड़ना, जो लोग फेक इस टाइप के लिंक्स बना रहे हैं उस उन लिंक्स को पकड़ना और उन लिंक्स की वैल्यू वेबसाइट पे ट्रांसफर ना होने देना, मतलब उन लिंक्स की कोई वैल्यू ना रखना। तो ये काम था पेंगुइन का। लिंक स्पैम से बेसिकली डील करता था पेंगुइन का जो एल्गोरिदम था। तो पेंगुइन एल्गोरिदम आने के बाद ये जो लिंक्स बन रहे थे और लोग और पेंगुइन के थ्रू ये बात गूगल के सिस्टम को पता चल गया तो एल्गोरिदम के थ्रू कि भाई ये जो लिंक्स बन रहे हैं ये लो अथॉरिटी के लिंक्स बन रहे हैं, ठीक है। अब लोगों ने क्या सोचा कि अब क्या करा जाए कि हाई अथॉरिटी से लिंक्स बने, तो लोगों ने इसको थोड़ा सा मॉडिफाई किया। <laughs> लोगों ने क्या किया, इस बार उन्होंने एक्सपायर डोमेन्स बाई करना शुरू कर दिया।
ठीक है, बहुत सारे डिफरेंट सोर्सेज हैं जहां से लोगों ने एक्सपायर डोमेन्स को बाई करना शुरू किया। अब लोगों ने क्या किया, एक्सपायर डोमेन्स बाई किए, उसके ऊपर नई वेबसाइट जो है वो बनाई, थोड़ा बहुत कंटेंट डाला, पाँच दस पोस्ट डाली, यहां से एक बैकलिंक ले लिया, फिर दूसरे जो एक्सपायर डोमेन से वहां से एक बैकलिंक ले लिया, फिर तीसरे एक्सपायर डोमेन से बैकलिंक ले लिया, चौथे एक्सपायर डोमेन से बैकलिंक ले लिया। इस तरीके से लोगों ने जो है अपने PBN नेटवर्क्स को यूज करना शुरू किया और वहां से बैकलिंक्स जो है वो लेना शुरू कर दिया। बट गूगल के लिए ये चीज़ भी पता कर पाना बहुत मुश्किल नहीं था। थोड़े टाइम के बाद ये Strategies भी फेल होने लगी और गूगल काफ़ी ईजिली आइडेंटिफाई करने लगा कि इस टाइप की चीज़ें भी PBN नेटवर्क्स में यूज हो रही हैं। ठीक है, ये भी बात गूगल को समझ में आने लगी। अच्छा, इस चीज़ ने एक नए टाइप के बिजनेस को भी जन्म दे दिया। लोगों ने फाइवर पे, लोगों ने और दूसरे जो फ्रीलांसर्स मार्केट प्लेस वेबसाइट्स हैं उनके ऊपर लोगों ने अपनी सर्विसेज बेचनी शुरू कर दी कि देखो भाई मेरे पास 50 वेबसाइट्स का एक प्राइवेट ब्लॉग नेटवर्क है, मैं आपकी वेबसाइट के लिए जो है इन वेबसाइट से लिंक्स दे देता हूं और मेरे को कुछ सम ऑफ अमाउंट आप दे दो। ऐसी सर्विसेज भी मार्केट में आ गई। बट ये सारी चीज़ें ना आज नहीं तो कल गूगल धीरे धीरे इनको आइडेंटिफाई करने लगा और आज के टाइम में भी ये सर्विसेज अवेलेबल हैं। और ताज्जुब की बात यह है कि अगर आप ऐसी सर्विसेज लेते हैं तो हो सकता है कुछ टाइम के लिए आपको दिखे कि आपकी रैंकिंग जो है वो इंप्रूव हुई है, but over the period of time जैसे ही वो रिव्यू में जाएगा आपकी रैंकिंग जो है वो फिर वापस आप देखोगे डिक्रीज हो जाएंगी या उन लिंक्स की कोई वैल्यू नहीं रहेगी और एक खतरा आपकी वेबसाइट पे पेनलाइज होने का भी है। तो मैं आपसे कभी नहीं कहूंगा कि आप खतरों के खिलाड़ी बनो। अगर आपको टेस्ट करना ही है तो किसी ऐसी वेबसाइट पे आप टेस्ट करो जो अगर जा भी रही है तो आपको कोई दुख ना हो। ठीक है, तो लोगों ने इस टाइप से बैकलिंक्स को खरीदना भी शुरू कर दिया। अब वो भी पकड़े जाने लगे गूगल के थ्रू। तो लोगों को ये समझ में आया कि हम लोग ये करते हैं कि जो गूगल फैक्टर्स को पकड़ता है, जिन फैक्टर्स की हेल्प से गूगल ये आइडेंटिफाई करता है कि अच्छा ये वेबसाइट ना प्राइवेट ब्लॉग नेटवर्क का पार्ट है, उन फैक्टर से थोड़ा सा प्ले करना शुरू करते हैं। तो आज के टाइम में जो लोग PBN को यूज कर रहे हैं ना, वो इस तरीके से यूज करते हैं कि वो फुटप्रिंट्स ना छोड़ें। तो एक टर्मिनोलॉजी यूज होती है फुटप्रिंट्स, PBN के लिए बहुत ज्यादा यूज होती है कि कहीं पर आप फुटप्रिंट्स ना छोड़ें। फुटप्रिंट्स का मतलब क्या है? मतलब ऐसे सिग्नल्स आप गूगल को ना दें जिससे गूगल को यह बात समझ में आ जाए कि ये दोनों जो वेबसाइट्स है ना, ये दोनों वेबसाइट्स एक, एक ब्लॉग नेटवर्क का पार्ट है, कोई रिलेशन उसमें ना हो पाए। ठीक है, जैसे आपने पता चला एक ही एनालिटिक्स पे जैसे मैंने बताया वो कर दिया आपने, एक ही होस्टिंग से कर लिया आपने। तो अब अगर आप इन सभी फैक्टर्स को ध्यान देंगे, होस्टिंग अलग लेंगे, बहुत सारी चीजों का अगर आप ध्यान देंगे तो कॉस्ट भी ज्यादा की आएगी। तो प्राइवेट ब्लॉग नेटवर्क बनाकर उसको सक्सेसफुली रन करना, इसकी भी अपनी कॉस्ट होती है। चलिए शुरू करते हैं और ये भी देख लेते हैं हम लोग वो फैक्टर्स कौन से हैं जिनकी हेल्प से गूगल ये आइडेंटिफाई कर लेता है कि ये वाली वेबसाइट जिससे इसको बैकलिंक मिल रहा है ये प्राइवेट ब्लॉग नेटवर्क का पार्ट है। ठीक है, देखो यहाँ पर लिखा हुआ है later people started buying expired domains to pass that link juice to their main website, क्योंकि एक्सपायर्ड डोमेन्स के ऊपर पहले से बैकलिंक्स बने होते थे और प्रॉपर ना रिसर्च करके लोग एक्सपायर्ड डोमेन्स जो है उनको बाय करते थे। ऐसे नहीं कि नॉर्मल कोई भी एक्सपायर्ड डोमेन है बाय कर लिया, नहीं, देखते थे कि उस जो एक्सपायर्ड डोमेन है उसके ऊपर पहले कौन सी वेबसाइट थी, उसके ऊपर कितने बैकलिंक्स बने हैं, किस टाइप के बैकलिंक्स बने हैं। जितनी ज़्यादा हाई अथॉरिटी की वो वेबसाइट एग्जिस्ट करती थी उस एक्सपायर्ड डोमेन्स के ऊपर, जितने अच्छे बैकलिंक्स उस एक्सपायर्ड डोमेन के ऊपर पॉइंट करते थे उतना अच्छा था उनके लिए। तो वो अथॉरिटी या लिंक जूस वाला जो कॉन्सेप्ट है कि हाई अथॉरिटी वेबसाइट से बैकलिंक मिल रहा है, रिलेवेंट वेबसाइट से बैकलिंक मिल रहा है, तो वो वाली जो पार्ट था उसमें वो टिक कर देते थे, मतलब वो चीज़ वो फुलफिल कर लेते थे अगर एक्सपायर्ड डोमेन्स को सही तरीके से बाय करते थे। तो PBN नेटवर्क को सही तरीके से रन करना आज भी पॉसिबल है, लेकिन मैं फिर से वही बात कह रहा हूं, लॉन्ग टर्म के लिए नहीं, मैं नहीं रिकमेंड करूंगा कि आप PBN नेटवर्क के ऊपर जाएं। ठीक है, अब जैसे गूगल कैसे आइडेंटिफाई करता है, अगर मैं इसकी बात करूं तो पहला पॉइंट आप देख रहे हो उसे hosting on the same IP. ठीक है, जैसे हु इज से सब पता चल जाता है, है ना, हु इज से कि इसका जो रजिस्ट्रार है वो कौन सा है, बहुत सारी डिटेल जो है वो पता चल जाती है। तो उसकी हेल्प से भी गूगल को पता चल जाता है कि जो कुछ डोमेन्स हैं वो सेम डे पे जो है वो रजिस्टर किए गए, सेम उनका जो रजिस्ट्रेशन नेम वगैरह है, जो भी डोमेन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वो सेम है। तो ये सारे सिग्नल्स हैं जो गूगल को मिल जाते हैं बड़ी आसानी से। सेकंड, साइट डिजाइंस, ऐसी जो वेबसाइट जो PBN नेटवर्क के अंदर बनाई जाती है ना, जनरली लोग उनके एस्थेटिक्स पे और इन सब चीज़ों पे बहुत ज़्यादा काम करते नहीं है। ठीक है, सेम टाइप की थीम, सेम टाइप का लेआउट, सेम टाइप की सारी चीज़ें, सेम टाइप का कंटेंट पोस्ट करते हैं, क्योंकि उन्हें जल्दी से जल्दी ना बैकलिंक चाहिए होता है, उसके कंटेंट, उसकी क्वालिटी, इन सब चीज़ों पे कोई भी काम नहीं करता। ठीक है, सिमिलर थीम्स, जैसे मैंने थर्ड पॉइंट लिखा, साइट ओनरशिप अगर कॉमन है तो, तो भाई ये तो आपने एक ना परोस के दे दिया गूगल को कि भाई देख लो यही जो डोमेन्स हैं ये सब मैंने ही खरीदे हुए हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें गूगल को सिग्नल दे देती है, बड़ी आसानी से वो PBN नेटवर्क आइडेंटिफाई कर लेता है। कंटेंट डुप्लीकेशन, मतलब वही कंटेंट आपने मल्टीपल वेबसाइट्स के, क्योंकि यूनिक कंटेंट बना पाना लोगों के लिए चैलेंजिंग हो जाता है, और अगर यूनिक कंटेंट उनको बनाना ही है तो फिर वो आठ दस प्रॉपर वेबसाइट्स ही रन करें ना और वहां से बैकलिंक ले लें। लेकिन अगर आप बार बार उन्हीं वेबसाइट से बैकलिंक्स लोगे, जैसे मैंने कहा कि सर ठीक है आप ये बोल रहे हो ये सारी चीजों को हम इग्नोर करते हैं, एक काम करते हैं हम लोग ना प्रॉपर दस वेबसाइट्स बनाते हैं, अलग डोमेन्स लेते हैं, अलग होस्टिंग लेते हैं, सब कुछ अलग लेते हैं, टीम 10 लोगों की अलग बिठा देते हैं और उन 10 वेबसाइट से फिर बैकलिंक्स हम लेना शुरू करते हैं। बट आपको ये बात पता है कि जैसे आपने जो बैकलिंक्स लेने हैं वो यूनिक डोमेन से लेने हैं। यूनिक डोमेन्स का क्या मतलब हुआ कि अगर आप एक वेबसाइट से एक बैकलिंक लेते हो और अगर आप उसी वेबसाइट से दोबारा बैकलिंक लेते हो, उसी वेबसाइट से तिबारा बैकलिंक लेते हो, तो जो एक्चुअल वैल्यू है वो आपको पहले बैकलिंक से ही मिल चुकी है, दूसरे और तीसरे बैकलिंक से आपको कोई उतनी ज्यादा वैल्यू मिली नहीं है। तो आप 10 वेबसाइट्स बनाकर उसके ऊपर बार-बार कंटेंट लिखकर बार-बार अगर उससे बैकलिंक्स आप लोगे तो क्या गूगल इस चीज को आइडेंटिफाई नहीं कर सकता कि क्या चल रहा है भैया, इन 10 वेबसाइट से रेगुलर इनको बैकलिंक्स आ रहे हैं, यही 10 वेबसाइट्स हैं जिनसे इनको रेगुलर बैकलिंक्स आ रहे हैं। तो अगर 10 वेबसाइट से रेगुलर बैकलिंक्स आ रहे हैं तो गूगल को सिग्नल नहीं जाएगा कुछ गड़बड़ी है, क्यों इन्हीं 10 से आ रहे हैं। तो फिर, फिर वही बात आ गई कि फिर आपको बहुत सारी मल्टीपल जो वेबसाइट्स हैं वो क्रिएट करनी पड़ेंगी। तो जितने आपको यूनिक लिंक्स लेने हैं, उ-, जितने ज़्यादा आपको यूनिक लिंक्स लेने हैं, उतनी ज़्यादा आपको जो वेबसाइट्स हैं वो क्रिएट करनी पड़ेंगी। अब जब आप ज़्यादा वेबसाइट्स क्रिएट करोगे तो वहाँ रिसोर्सेज भी तो लगेंगे भाई, पैसा भी तो खर्च होगा, डोमेन खरीदना है, कंटेंट मेंशन करना है, बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। और उसके बाद भी अगर कहीं गूगल ने आइडेंटिफाई कर लिया कि आप PBN नेटवर्क का सहारा ले रहे हैं तो सारी मेहनत बेकार, ठीक है। सेम टाइप ऑफ बैकलिंक जो मैंने बताया कि सेम बैकलिंक्स जो आपको मिल रहे हैं वो बार-बार उसी टाइप की वेबसाइट से मिल रहे हैं। Seventh point, using same Google for Google Analytics, मतलब जीमेल आईडी जिसको हम लोग बोलते हैं गूगल आईडी, ठीक है। गूगल एनालिटिक्स, एक ही गूगल एनालिटिक्स पे सारे कनेक्ट करे हुए हो आप। All domains linking to same main website, ठीक है। ऐसा कैसे हो सकता है, ये सारे जैसे डोमेन्स हैं ये सारे एक ही वेबसाइट को लिंक कर रहे हैं और बार-बार ये एक ही वेबसाइट को लिंक कर रहे हैं। तो चलो ये एक तो फैक्टर हो गया जो उसको थोड़ी सी सिग्नल दे देगा गूगल को कि हाँ भाई कुछ गड़बड़ी जरूर है, बट ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स हैं ना। तो आज के टाइम में अगर किसी तरीके से ये सारे जो, अ, जुगाड़ हैं, लूप होल्स हैं, इनको ध्यान में रख कर अगर आपने PBN नेटवर्क क्रिएट कर भी लिया तो बहुत ज्यादा समय तक उसको आप सस्टेन कर नहीं पाएंगे, ठीक है। क्योंकि ये किसके अंदर आता है, ये आता है ब्लैक हैट टेक्निक के अंदर। अब ब्लैक हैट टेक्निक क्या होती है, ब्लैक हैट टेक्निक का सीधा सा मतलब ये होता है कि ये वो टेक्निक है जो गूगल रिकमेंड नहीं करता है, बट इसमें कुछ लूप होल्स ऐसे हो सकते हैं जिससे आपको टेम्परेरी रैंकिंग मिल जाए, या अगर आप बच जाओ तो थोड़े ज्यादा समय के लिए आपको रैंकिंग मिल जाए। तो बहुत सारी एजेंसीज ने भी ये किया over the period of time, उन्होंने अपने क्लाइंट्स के लिए फाइवर वगैरह से और ऐसी जगहों से जो है इस टाइप के बैकलिंक्स खरीदे, जो कि मैं कभी नहीं रिकमेंड करता हूं। बैकलिंक्स हमेशा मैनुअली बनाने चाहिए, प्रॉपर बनाने चाहिए, और जो बैकलिंक्स बनाने के बेसिक्स हैं, relevancy, high authority website, content based backlinks, इन चीज़ों को आप ध्यान रखेंगे तो आप बैकलिंक्स बना लेंगे। एक और चीज़ मैं जो बिजनेस ओनर्स हैं उनको भी मैं थोड़ा सा यहाँ पर रिकमेंड करूंगा। देखिए उनको भी इस बात को समझना चाहिए कि एजेंसी वाले लोगों को, एजेंसी ओनर्स को और जो आपको सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, बैकलिंक अगर आपको क्वालिटी बैकलिंक्स बनाने हैं तो उसमें टाइम ज़रूर लगेगा। कोई भी बिजनेस ओनर प्लीज़ आप पुश मत करें कि मेरे को तो 50 बैकलिंक्स रोज चाहिए, 30 बैकलिंक्स रोज चाहिए, 40 बैकलिंक्स रोज चाहिए। क्वालिटी के साथ अगर आप बैकलिंक्स के केस में कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे तो मैं अपने इतने सालों का एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, हमने देखा है टॉक्सिक बैकलिंक्स के साथ कई बार वेबसाइट छः-छः महीने तक रैंक करी, ज़बरदस्त रैंक करी, उसके बाद उसमें डाउनफॉल देखने को मिला। तो उसके पीछे जो रीज़न था वही था, क्योंकि हम कंटेंट अगर लगातार वेबसाइट के ऊपर डाल रहे हैं, वेबसाइट के कंटेंट को लगातार इंप्रूव कर रहे हैं, उसके बाद वेबसाइट के डाउन होने का रीज़न क्या हो सकता है? इसका मतलब हमारी बैकलिंक की जो प्रोफाइल है वो ठीक नहीं है, हमारी जो बैकलिंक की प्रोफाइल है वो किसी तरीके से करप्ट हो गई है। तो आप लॉन्गर रन के लिए अगर किसी वेबसाइट को रन करना चाहते हैं, मेक श्योर करें कि आप क्वालिटी बैकलिंक्स ही बनाएं। आई बिलीव आपको ये PBN का जो कॉन्सेप्ट है वो समझ में आ गया होगा। मैंने यहाँ पर जो फैक्टर्स वगैरह हैं वो भी आपको मेंशन कर दिया और किस टाइप से PBN इवॉल्व हुआ वो भी मैंने मेंशन कर दिया। और अभी भी ये टॉपिक काफ़ी डिबेटेबल है, कुछ लोगों के लिए काम करता है, बट ये बात 200% गारंटी के साथ सही है कि लॉन्गर रन में काम नहीं करेगा। ठीक है, आज नहीं तो कल गूगल और अच्छे तरीकों से आइडेंटिफाई कर लेगा कि ये आपका PBN नेटवर्क है। और खरीदे तो बिल्कुल ना, मतलब जो फाइवर पे और जो दूसरे जगहों पर आपको PBN Links खरीदने को मिलते हैं ना, उनको तो बिल्कुल अवॉइड करें। ठीक है, आई बिलीव बहुत सारी चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी दोस्तों। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.